गारा 370 हटने और केंदर शासित प्रदेश बनने के बाद जमू कश्मीर में आज होगा पहली सरकार का गचा नूमर अबदुल्ला लेंगे मुख्य मंत्री पद की शपत, शपत ग्रेण में होगा इंडिया ब्लॉफ इरनेताओं का शक्ती प्रदर्शन हर्याना में सरकार के गच्छन को लेकर आज बीजेपी विधायक दल की बैचा केंद्रे ग्रे मंत्री अमिन शाह की मौझूदगी में चुना जाएगा विधायक दल का नेता, कल हर्याना में होगा नई सरकार का शपत ग्रेण वायनाट से राज़्यते करियर का पहला चनाव लड़ेंगी प्रियांका गांधी, राहूल गांधी के ने जीत के बाद छोड़ी थी वायनाट लोकसभा सीथ, कंग्रस ने वायनाट से प्रियांका गांधी को बनाया, उमीदवार महराश्रा में विदान सबाच चनाम की घोषना के बाद आज महायूती की बड़ी प्रेस कॉन्फरेंस एक साथ एक मंचिसे प्रेस को सम्भोधित करेगे स्टीम एकनाच शिंदे, डेप्टी सीम दिवेंद्र फर्णविस और अजुत पवार दिली में बीज़पी केंद्रिच चनाम समिती की बैठक में जारखंड के लिए उमीदवारों के नाम पर मंधन सूत्रों के मताबिक करीब 55 सीटों पर नाम फाइनल जल्दा सकती है बीज़पी की पहली लिस्ट इसलामबाद में आज सीओ की बैठक में शामिल होंगे विदेश मंतरी एश जैशंकर बीती राथ पाकस्तान के पीम शेबाज शरीफ के डिनर में शामिल हुए थे विदेश मंतरी उत्तर प्रदेश में खाने की चीजों में थूकने या फर्जी नाम से बेचने वालों के खलाफ आक्शन की तयारी दो नए अध्यादेश लाने वाली है योगी सरकार उत्तराखन में सीएम धामी ने भी दिये सफ्त कारवाई क्या दिवाली से पहले ही जहरी ली हुई दिल प्रदूर्शन के बढ़ते स्तर पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने वायू गुणवत्ता प्रवंधन आयोग को लगाई थी फटकार इस्राइल एमनानी उधके बीच इस्राइल के प्रधान मंत्री ने तिन याहू का बड़ा बयान बोले जब तक जीत नहीं हासिल होगी जारी रहे गाई हो झाल हो